दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का DR एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, आज है 27 जनवरी 2022 और DSSSB की Official Website पे तीन अलग अलग पोस्ट कोड से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट अपडेशन वाले Notice जारी किए गए हैं। किस प्रकार के Notice हैं, क्या इनमें दिया गया है, डिटेल से आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि DSSSB से जुड़ी हुई जितने भी लेटेस्ट अपडेशन है, इन्फॉर्मेशन है, वो रेगुलरली आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। अब मैं आपको तीनों के तीनों Notice यहाँ पे दिखा देता हूँ किस प्रकार के Notice हैं। सबसे पहला Notice है, पोस्ट है senior scientific assistant lie detection की, पोस्ट कोड है बासठ बटा बीस। देखिए, इस पोस्ट के लिए ई डोजर फिल किए जा रहे थे और इसमें से एक कैंडिडेट ऐसा फाउंड हुआ है जिसके डॉक्यूमेंट्स में कुछ कमी रह गई, यानी डेफिशिएंट डॉक्यूमेंट उसे दोबारा से अपलोड करना है, जो इसके रिमार्क्स में बताया गया है। यहाँ पे इस कैंडिडेट का रोल नंबर और रिमार्क्स में बताया गया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स इसे दोबारा से अपलोड करने हैं और ये कब तक अपलोड कर सकता है। तो यहाँ पे डेट भी मेंशन की हुई है 28 जनवरी से लेकर के 6 फरवरी 2022 के बीच में ये अपने पेंडिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकता है ऑफिशियल प्रोफाइल पे जा करके, ठीक है। अगर इसने अपने डॉक्यूमेंट्स, ये जो डेफिशिएंट डॉक्यूमेंट है ये अपलोड नहीं किए तो विदाउट एनी फर्दर Notice इसका जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट किया जा सकता है, ये इसमें साफ-साफ मेंशन कर दिया गया है। इसके अलावा चलते हैं नेक्स्ट Notice पे। पोस्ट है साइंटिफिक असिस्टेंट लाइट डिटेक्शन की, पोस्ट कोड है बावन बटा बीस। देखिए, इसमें भी एक कैंडिडेट ऐसा पाया गया है जिसके डॉक्यूमेंट्स में कुछ डॉक्यूमेंट्स की कमी रही है, तो इस वजह से इसको भी सलाह दी जाती है कि जो रिमार्क्स में बताए गए पेंडिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो इस स्टेपुलेटरी टाइम के अंदर, जो टाइम यहाँ पे दिया गया है 28 जनवरी 2022 से लेकर के 6 फरवरी 2022 के बीच में, इसे दोबारा से अपनी प्रोफाइल पे जाकर के ई डोजर मॉड्यूल के तहत अपलोड कर देना है। इसके अलावा चलते हैं आज के लास्ट Notice पे। पोस्ट है लेबोरेटरी टेक्नीशियन, पोस्ट कोड है तिरसठ बटा बीस और इसमें भी एक कैंडिडेट ऐसा पाया गया है जिसके डॉक्यूमेंट्स में कुछ कमी पाई गई है। यहाँ पे इस कैंडिडेट का रोल नंबर और रिमार्क्स में बताया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की कमी रही है। इसको भी जो ई डोजर मॉड्यूल के तहत जो स्टेबिलिटी टाइम दिया गया है उसके बीच में अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देने हैं। ये टाइम यहाँ पे दिया गया है 28 जनवरी 2022 से लेकर के 6 फरवरी 2022, वहीं सेम टाइम है, तो इसको भी अपने जो पेंडिंग डॉक्यूमेंट्स हैं अपलोड कर देने हैं, अदरवाइज इसका जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, ये तीन इंपॉर्टेंट Notice थे जो आज के दिन अभी कुछ देर पहले ही Official Website पे जारी किए गए थे। ठीक है दोस्तों, ये एक लेटेस्ट अपडेशन थी जो आपके साथ शेयर करनी थी, जो DSSSB से जुड़ी हुई थी। आगे की जितने भी लेटेस्ट अपडेशन और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेशन नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.